तो सभी लोग ज्वाइन कर रहे हैं धीरे धीरे एंड सभी लोग का मोस्ट वेलकम है आज के लाइव में। मुझे लगता है काफ़ी टाइम बाद मैं लाइव काम कर रहा हूँ यूट्यूब पे। मतलब काम तो करता रहता हूँ लेकिन यूट्यूब पे लाइव काफ़ी टाइम बाद आया हूँ। होप सो आप सभी लोग को मेरी वॉइस आ रही होगी। तो आज का जो डेमो है, आज का जो रेफरेंस है, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आज मैं किस चीज़ का डेमो देने वाला हूँ। इसमें प्रॉपर कितने एक इंटरेस्टिंग फिगर हैं, जैसे ढोल बजाते हुए एक फ्रंट में है, एक थोड़ा टिल्ट फेस में है, एक साइड फेस में है। तो सबसे बेस्ट चीज़ क्या है कि आपको सभी लोग गुड इवनिंग, जिन भी जो भी लोग ज्वाइन कर रहे हैं, तो सबसे बेस्ट पार्ट क्या है कि आपको इस रेफरेंस में साइड फेस, थोड़ा tilt face and front face के बारे में आपको नॉलेज मिलेगी और कैसे हम कितना डिटेलिंग ऐड कर सकते हैं, कितना डेप्थ में बना सकते हैं, उन सब चीज़ के बारे में आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा drawing की हेल्प से। सो, जो भी लोग ज्वाइन कर रहे हैं सभी लोग को गुड इवनिंग। और बस ऐसा करता हूँ कि जितना मैं वेट करूँगा सबका तो टाइम ज़्यादा हो जाएगा, तो ऐसा करते हैं कि हम लोग drawing स्टार्ट करते हैं। सभी को, जो भी लोग हैं सभी को मैं गुड इवनिंग बोल रहा हूँ पहले से। ओके, तो अभी जो मेरे पास पेंसिल्स हैं, एक फोर बी है और एक सिक्स बी पेंसिल है, और ये एक नॉर्मल ब्रांड भी मैटर नहीं करता, आप चाहो तो किसी भी आर्ट लाइन की पेंसिल, कैमलिन की, फैबर कैसल की, किसी भी पेंसिल से आप स्केचिंग कर सकते हो। ये मैटर नहीं करता है कि आप बहुत ज़्यादा महंगी पेंसिल लेंगे तो ही होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। बट जो मैंने पेंसिल ली हुई है वो थोड़ी सी कॉस्टली है, लेकिन आप नॉर्मल किसी पेंसिल से भी कर सकते हैं। हाँ जी, कोई नहीं, क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, उसके बारे में भी मैं आफ्टर द इसके बाद मैं आपको डिटेलिंग बता डिटेल बता दूंगा कि क्लासेस की क्या है सारी चीज़ें। तो अभी जैसे कि सबसे पहले हम फोकस में क्या है, सबसे पहले जो पास का फिगर है, अब ये फिगर आपको दिख रहा है, ठीक है। सबसे पहले हम इसको थोड़ा सा ड्रॉ कर लेंगे, तो सबसे पास में जो फिगर दिख रहा है। और जब भी हम इस तरीके से drawing करते हैं तो आपको कोई ऐसा कोई कोई पोर्ट्रेट की क्लास नहीं कि आपको कोई फिगर मैच नहीं कराना होता, बस नॉर्मल एक क्या कहते हैं कि एक इफेक्ट देना होता है, तो आपको उस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो सबसे पहले हम लोग काम करेंगे कि इस फिगर को जो पास में थोड़ा फोकस में हम ड्रॉ कर लेते हैं इस तरीके से, और जितना जितना थोड़ा बहुत डिटेलिंग दिख रहा है उतना ही आपको दिखेगा। बाकी ये वीडियो सेव होगी, आप बाद में भी देख सकते हैं। कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा बड़ा ड्रॉ करने की, जिससे कि आपको और अच्छे दिखे। थोड़ा फेस नीचे की ओर है, जिसको भी वाटर कलर स्केचिंग सीखना भी इसके बारे में हम लोग बात कर लेंगे, डोंट वरी, ठीक है। अभी पहले जैसे नॉर्मल जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, आप थोड़ा सा उस पर फोकस करें, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत अभी ब्लर दिखेगा, अभी drawing बहुत लाइट कर रहा हूँ, ठीक है। और देखो ब्लर अगर आपको दिख रहा है, क्योंकि मुझे उतना नहीं दिख रहा है, क्योंकि नेटवर्क इशू हो जाता है कभी-कभी, हम जब क्या कहते हैं कि नाइट में इस तरीके से, तो थोड़ा बहुत एक प्रॉब्लम हो जाता है। तो
वो पैर पैर छूती थी ना पप्पी के पापा
नॉर्मली हल्की जहाँ जहाँ पहले एक, एक जो डेप्थ दिख रही है उसको आपको थोड़ा सा देखना है,
पहले तो हम अब वो चलती है। वो आए तो बूढ़े से और कोई इससे कुछ उठाएगा नहीं।
ठीक है। नॉर्मली एक सिंपल सा एक रफ स्केच के रूप में
पापा बुलाए तो उसमें हमको बुलाएँगे पता क्या करती है नालायक है देंगे जाके पहले पप्पी दांत साफ करेंगे फिर पप्पी देगी।
हल्का थोड़ा सा, थोड़ा सा हल्का सा जहाँ जहाँ डेप्थ उसको थोड़ा डार्क कर सकते हैं
बाबा कहते नहीं भाई नहीं आ रहा है सबसे पहले
इस तरीके से। तो सबसे पहले जो डेप्थ वाले एरिया होते हैं पहले हम उसको निकालने की कोशिश करते हैं। सभी लोग को हेलो, ठीक है। अभी जो लोग लेट ज्वाइन कर रहे हैं उनको वही है कि अभी
तो मौसम भी
किस तरह की नॉर्मली पहले एक फेस को, अभी पीछे के फेस क्या है वो एक बात का मैटर, पहले पहले जो फेस दिख रहा है ना इसको पहले फोकस में लेना है, ठीक है, इस तरीके से नॉर्मली, ठीक है, सिंपल सा एक स्केच।
हाँ हम भी सोचते हैं कि अमिताभ बच्चन
मैं मोस्टली इस तरीके से काम करता हूँ, हैचिंग में उस तरीके से ही करके दिखा रहा हूँ आपको।
देखो पीहू नाम है उसका दीदी क्या बता रही कह रही
थोड़ा डार्क कर रहा हूँ, जो बियर्ड का एरिया थोड़ा डार्क कर रहा हूँ मैं,
बाबा बुलाती है ना।
ठीक है, सिंपल सा। और स्केचिंग में नॉर्मल जितना आप जितना जितना मतलब जितना कम लाइन में जितना अच्छा फील निकालो उतना अच्छा रहता है, क्योंकि स्केचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग सोचते हैं कि बिना स्केचिंग हम बहुत कुछ सीख जाएंगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। स्केचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड है, आप, आप चाहे painting के स्टूडेंट हो, चाहे क्या कहते हैं कि आप अप्लाइड के हो या स्कल्पचर या प्रिंट मेकिंग है, जो भी मतलब, ठीक है, स्केचिंग सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। जो लोग ये सोचते हैं कि हम स्कल्पचर करें स्केचिंग इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो स्केचिंग बहुत ज़रूरी है। मैं सभी स्टूडेंट्स को यही एक एडवाइस दूंगा कि स्केचिंग करते रहें, क्योंकि स्केचिंग हर चीज़ का एक बेस है। नहीं करेंगे तो आपको उसकी कमी खलेगी बाद में कुछ ना कुछ। अभी तो स्टार्टिंग में ही लगता है, लेकिन बाद में समझ में आएगा कि काश कर लेनी चाहिए थी।
ये नॉर्मल जो मैं drawing कर रहा हूँ सिक्स बी पेंसिल से कर रहा हूँ। अभी जिन लोग को वीडियो थोड़ी बहुत ब्लर दिख रही है, कभी-कभी नेटवर्क इशू होता है आपकी साइड से, वीडियो होती है ब्लर दिख जाती है, कभी-कभी वाईफाई काम नहीं करता है, कभी-कभी नेट साथ नहीं देता, ये होता ही है, ठीक है। तो डोंट वरी, उस चीज़ में इतना पैनिक मत हो। वीडियो सेव होगी तो आपको प्रॉपर क्लियर ही दिखेगी। देखो इस तरीके से नॉर्मली। तो लाइंस देखो कैसे मैं लाइंस में काम करता हूँ, ठीक है। देखो किस तरीके से एक लाइन फ्लो, एक डर नहीं होना चाहिए काम करते हुए, डर नहीं होना चाहिए आपके अंदर। बॉडी कैसे, कितनी स्पीड में कैसे क्या करते हैं काम। देखो एक फ्लो, एक फ्लो कैसे देना है इसका थोड़ा सा ध्यान रखना आप सभी को। एकदम फ्री होकर, एकदम बिना डर के स्ट्रोक अप्लाई करने हैं, डरो मत, जितना डरोगे उतना ही फिर चीज़ें आपको नहीं आएंगी। अगर आप डर के काम करें कोई बात नहीं, फ्री होकर काम करें, थोड़ा सा स्ट्रोक अप्लाई करें। आप देख सकते हैं मैं कैसे काम करता हूँ, किस तरीके से। देखो नॉर्मली एक सिंपल सा, थोड़ा मैं आपको हल्का डिटेलिंग में करके इसलिए दिखा रहा हूँ थोड़ा सा आपको उसका भी आइडिया हो कि शेडिंग कैसे करनी है किस तरीके से, इसलिए मैं इस तरीके से थोड़ा सा काम करके आपको दिखा रहा हूँ। हल्का हल्का थोड़ा सा लाइंस पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि लाइन जित आपके काम करने से दिख जाए कि आपकी लाइंस में कितना, अभी हाथ थोड़ा सा आपको विजिबल नहीं है क्योंकि हाथ बहुत ज़्यादा मूव करते हुए ना, इसलिए एक्चुअली ढोल बजा रहे हैं इसलिए थोड़ा सा हाथ में इस तरीके से, यहाँ पे ढोल है एटलीस्ट इस जगह पे, इस, इस जगह पे।
पूरा ड्रॉ नहीं करूँगा, नॉर्मली देखो इस तरीके से सिंपल सा। देखो मैं कोई ऐसा प्रॉपर ऐसा नहीं जो दिख रहा है मैं एकदम से वैसा ही निकालने का ट्राई करूँ, बस हल्का सा एक उससे एक आइडिया ले रहा हूँ, बाकी खुद से चीज़ों को निकालने का ट्राई कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं हल्का थोड़ा सा डार्क, पूरे को हल्का सा एक लाइट में कर देंगे। स्टिल लाइफ पे वीडियोस मैंने,
खेलते हैं।
जिनको कहते हैं कि, अ, जिनको लगता है स्टिल लाइफ की वीडियो, मैंने स्टिल लाइफ का डेमो दिया हुआ है लाइव में, अगर आप पुराने उसमें जाएंगे देखेंगे तो आपको स्टिल लाइफ का डेमो दिख जाएगा, ठीक है। तो मैंने बनाई हुई है वीडियो, मैंने लाइव ही दिया हुआ है स्टिल लाइफ का डेमो। और देखिए जो मेरे से बेस्ट हो सकता है मैं करता हूँ, ठीक है, आप टेंशन मत लीजिए, क्योंकि कभी-कभी कुछ नीड उस हिसाब से हो नहीं पाती हैं चीज़ें, बट फिर भी जो लगता है बेस्ट हो सकता है मैं ट्राई कर रहा हूँ कि आप लोग को मैं क्या बेस्ट दे सकूँ। बाकी देखो जितनी डिटेलिंग देंगे टाइम से उतना ज़्यादा
हाँ मेरा एक पॉइंट
हल्का थोड़ा सा डार्क और
सीजर।
वाटर कलर के भी डेमो है, आप देखें तो मतलब मैंने ए, जो लोग बोल रहे हैं कि डेमो वाटर में बहुत सारे डेमोज दिए हुए हैं, आप देखें तो, तो समझ में आएगा आपको मैंने डेमो किस किस चीज़ का दिया हुआ है, ठीक है ना। तो मेरे उसमें लाइव में जाएंगे, पुराने लाइव वीडियोस में देखें हैं, बस ये है कि काफ़ी टाइम बाद में लाइव आ रहा हूँ, इसलिए आपको लाइव वीडियो जो लोग, जिन लोगों ने अभी ज्वाइन किया होगा उनको नहीं लग रहा होगा, उनको नहीं दिख रहा होगा, बट मैंने दे रखा है डेमो। तो इस तरीके से देखो, इस तरीके नॉर्मल सिंपल जितना आप इजी वे में कर सकते हैं, फ्री हैंड, कॉपी नहीं करना। ये मैं सोच रहा अरे वो तो वैसा दिख नहीं रहा जैसा हम बना, बस नॉर्मल जितना आप बस आपको आइडिया लेना है, बाकी अपने दिमाग का यूज़ करना है। ये नहीं कि जो दिख रहा है आपको पूरा एकदम छाप ही देना है, कुछ नहीं, अपना थोड़ा सा दिमाग का यूज़ करें कि कैसे बेस्ट हो सकती है वो चीज़। और देखो सिंपल सा, जैसे यहाँ पे जो दूसरा फेस है समथिंग इस पर्सपेक्टिव में जा रहा है थोड़ा सा इस, इस वे में, ठीक है। हर वीक का लाइव का तो नहीं बोल सकते क्योंकि थोड़ा सा टाइम का इशू होता है मेरे पास, ठीक है। और भी चीज़ें होती हैं, बच्चे थोड़ा सा मतलब मेरा स्टूडियो भी बच्चे सीखते भी हैं, तो उस चक्कर में थोड़ा टाइम निकालना थोड़ा सा मुश्किल होता है। बट फिर भी अभी मैं थोड़ा सोच रहा हूँ कि लाइव थोड़ा सा आकर के काम करूँ, ठीक है। तो ये है कि कोई बात नहीं, जो है अभी उस चीज़ पे खुश रहें। उम्मीद करता हूँ और भी आगे आऊँगा। तो इसको मैं डार्क कर रहा हूँ हैंड को, ठीक है। बस नॉर्मल एक फील हल्का सा करूँगा मैं। आप लोग देखिए सबकी ख्वाहिश को तो एक साथ पूरा नहीं कर सकता हूँ, हाँ, बट फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग को बेस्ट दे पाऊँ। और जैसे बाकी जैसे जिन लोग को क्लासेस ज्वाइन करनी है, जैसे मेरी वाटर कलर या स्केचिंग की होती हैं क्लासेस, तो आप चाहो तो मेरा नंबर लिख सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर। मैं नंबर बोल देता हूँ, nine double five nine four eight zero nine eight nine, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। तो अगर आपको कुछ भी क्लासेस ज्वाइन करनी है, कुछ एक्स्ट्रा अगर आपको सीखना है पर्सनली, तो आप मतलब देख सकते हैं, मतलब आप मैसेज कर सकते हैं मुझे, ठीक है। तो अभी जैसे कि यहाँ पे,
देख पैर नहीं मारो कर रही हो
अभी से यहाँ पे फेस थोड़ा छो-, इसके कंपेयर थोड़ा छोटा फेस, जो ये फेस दिख रहा है इसके कंपेयर थोड़ा छोटा फेस बनेगा। तो अभी जैसे इस तरीके से दिख रहा है ऑलमोस्ट, यहाँ पे इसका अगर हैंड आ रहा है इस जगह पे, एक आइडिया ले लो कि किस जगह पे क्या चीज़, एक सिंपल सा रफली स्केच, ऐसे यहाँ पे हाथ आ रहा होगा थोड़ा सा, एक नॉर्मली एक आइडिया मिल जाएगा आपको। यहाँ पे फेस आ रहा है इस जगह पे, थोड़ा छोटा होगा उसके कंपेयर में, ठीक है, हल्का। जैसे कि यहाँ पे देखो कभी-कभी क्या होता है कि अभी अगर हम पर्सपेक्टिव की बात करें तो आप एक जो चीज़ आप रियल लाइफ में चीज़ों को देखते हो तो आप एकदम से पॉइंट को नहीं सर्च कर सकते, यहीं से एकदम पॉइंट लिया आपने एकदम। अगर आप ऐसे बनाओ डायरेक्टली पॉइंट में, मतलब होता है ना फोकस में लेके आप काम करोगे तो क्या होगा कि फेस कुछ ज़्यादा ही पर्सपेक्टिव दिखेगा, कुछ ज़्यादा ही पर्सपेक्टिव में दिखेगा। लेकिन जब रियल लाइफ में देखते हैं हम सिर्फ एज्यूम करते हैं कि हाँ ये किसी वन पॉइंट से या किसी टू पॉइंट से ये लाइन आ रही होगी, तो इस तरीके से हम चीज़ों को सोचते हैं। अभी जैसे कि यहाँ पे जो इमेज दिख रही है नॉर्मली, देखो सिंपल सा,
लग जाएगी आप तुम लोगों के। टोपा काहे निकला है तुम्हारा? क्यों निकला है टोपा?
देखो यहाँ पे एक फेस इस तरीके से दिख रहा है, थोड़ा नीचे की ओर देखते हुए, और ढोल बजा थोड़ा नीचे की ओर देखेंगे,
अबे कितना वो भी वो मस्त है।
देखो इस तरीके से,
चलो कॉलेज कॉलेज देखो।
तो जितना डिटेलिंग में पॉसिबल हो सकता है उतना मैं डिटेल में कर रहा हूँ। अभी ज़्यादा मैं उतनी नहीं कर रहा हूँ डिटेलिंग, जितना मतलब आप लोग के, आप लोग के लेवल के हिसाब से मैं काम कर रहा हूँ, जितना आप लोग समझ सकते हैं। थोड़ा सा आपको ये हेल्प करेगा, जैसे एंट्रेंस हम देते हैं तो बहुत सारे लोग को मतलब एक होता है ना स्केचिंग, थोड़ा सा समझ में तो आएगा कैसे क्या किस तरीके से चीज़ें हैं। और स्केचिंग बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, अगर ये नहीं आता तो सब बेकार है। आप कितनी भी अच्छी painting कर लें क्यों ना कर लें, लेकिन अगर आपको स्केचिंग नहीं आती तो सब बेकार है, कोई मतलब नहीं है आर्ट फील्ड में होने का।
मोजे पहन के मोजे पहन
तो थोड़ा सा फोकस करें स्केचिंग पे।
मोजे पहन के आओ जाओ। जल्दी जाओ।
ये आप भी जानते हो अच्छे से कि स्केचिंग कितना इंपॉर्टेंट रोल है, खासकर फाइन आर्टिस्ट के लिए।
मोजे पहनो। मोजे पहनो।
थोड़ा हेड नीचे की ओर, थोड़ा हेयर ऊपर का पार्ट थोड़ा ज़्यादा दिखेगा।
देख रही है गाड़ी में।
इसको नॉर्मली स्केचिंग के रूप में कर रहा हूँ आपके लिए नॉर्मल। देखो ऐसे कुछ शोल्डर की लाइन कहाँ से आ रही है, इसके जो मूछों के एरिया अगर आप रेफरेंस देखें, अगर आप जो रेफरेंस आपको दिख रहा है, जो लाइन देख सकते हैं, ये शोल्डर की लाइन इसके मूछों के पास से आ रही है, तो वहाँ से आप थोड़ा सा
पागल है तुम लोग क्या जी? छोटे हैं वो। जूते नहीं पहने मोजे पहनो पहले।
देखो इस तरीके से
अपनी सैंडल पहनो ना वो गाड़ी में पिंक वाली। मोजे तो पहने ही जाते हैं पिंक वाले। हाँ मोजे पहने
कैसे बाइसेप्स वाला एरिया, थोड़ा लाइन पहले फ्री हैंड थोड़ा ट्राई कर लें इस तरीके से, नॉर्मली थोड़ा फ्री हैंड हल्का सा,
नहीं मिल रही।
बड़ा मज़ा आता है इस तरीके थोड़ा सा फिगर ट्राई, थोड़ा सा जो मूवमेंट, जितना थोड़ा मूवमेंट में आप इस तरीके से फिगर करेंगे काम तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखो इस तरीके थोड़ा सा थोड़ा पास में डिटेलिंग ज़्यादा रखनी है, डिस्टेंस वाले फिगर थोड़ा डिटेलिंग थोड़ी कम रखनी है,
तुम इतने जैसे क्या खा रहे हो? अरे राम, ये क्या खा रहे हो तुम? दिखाओ। देखो चबाने की आदत है, पता नहीं क्या मैटर डाले मुंह के अंदर, किस चीज का है ये?
समथिंग इस तरीके। थोड़ा इसमें यहाँ भी ढोल किस जगह पे, ओवरलैपिंग किस जगह पे हो रही है, इस जगह पे हो रही है, तो यहाँ पे
खा लेने के लिए खा रहे हो? खा रहे हो चीजें?
थोड़ा फ्री हैंड एकदम ओवल की प्रैक्टिस करें, थोड़ा सा लाइंस की प्रैक्टिस, तो आपको एक कॉन्फिडेंस मिल पाएगा काम करने का। ये नहीं आप आराम आराम से एक लाइन ड्रॉ कर रहे हो, फिर वो क्या होता है, गड़बड़ होता है, उसमें दिखता है कि आप कितने प्रोफेशनल हो या कि नहीं हो। और जैसे मैंने भी आपको बोला ही, जिन लोग जिन लोग को मेरी क्लासेस ज्वाइन करनी है मेरा नंबर लिख सकते हैं, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ एक बार, nine double five nine four eight zero nine eight nine, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। तो अगर क्लासेस ज्वाइन कर, करनी हो तो ही मतलब आप मेरे को <laughs> मैसेज कीजिएगा, या कुछ पूछना है तो पूछ भी सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। और अगर आप लोग ये चीज़ देख के ट्राई करें तो मेरे को इंस्टाग्राम पे टैग कर सकते हैं। मेरा जो पेज है सैंकी आर्ट करके, S H N K Y A R T, Shanky art, ये मेरा इंस्टाग्राम का पेज है। तो मैं चाहता हूँ अगर आप देख रहे हैं तो अगर आप अच्छा लगता है तो बिल्कुल ट्राई करिए, जैसा आपका एक्सपीरियंस रहा हो।
और लिया पता ही नहीं है कब था। और तुम चलो। हाँ दिखाओ तुम अच्छा है। हाँ आज तो
थोड़ा सा ढोल इस तरीके बजाते हुए,
ये वहाँ मम्मी दिखा दी ना आप इसको
इस तरीके हाथ, इसमें ऐसी लाइनें भी यूज़ करता हूँ थोड़े स्ट्रेट, और मैं मोस्टली थोड़ा सा खड़ी लाइनों में भी ऐसे इस तरीके से काम करता हूँ। ये वैसे भी मेरा स्टाइल है, इस तरीके से मैं करता हूँ काम,
और ये नहीं होती है कोई चीज कि कौन सा कलर का है क्या चीज थी।
थोड़ा इस तरीके से भी, दोनों तरीके आप देख सकते हो, एक इस वे में एक इस वे में, मतलब मज़ा आती है काम करने में। तो इस तरीके से जैसा आपको सही लगे, बट मज़ा आ रही ना, देखो एक इंटरेस्ट आ रहा है देखने में। देखो वीडियो ब्लर का मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है नाइट में लाइव करने का, या थोड़ा सा नेटवर्क इशू होता है, उसके लिए कुछ अपनी साइड से पॉसिबल नहीं है कि हो सकती ये चीज़। अगर ऐसा हो, हो सकता है वीडियो अगर ब्लर है तो आपकी साइड से भी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, तब उस चीज़ को कैसे निपट सकते हैं वो थोड़ा देखना पड़ेगा आपको।
कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ।
थोड़ा डार्क कर रहा हूँ, थोड़ा डेप्थ देने के लिए हल्का सा इस तरीके से, थोड़ा सा और एक डेप्थ दिखे अच्छे से।
जबरदस्ती को कोई नहीं रोकेगा।
जैसे यहाँ पे नॉर्मली थोड़ा लाइनें जो उसमें जो एक स्ट्रिंग दिख रही है उसको मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। बस फ्री हैंड करना है थोड़ा सा काम, हल्का हल्का बस इफेक्ट देना है बस नॉर्मली, मतलब पूरा ऐसा करना भी नहीं कि आपको पूरा एकदम बनाना ही है उसको। थोड़ा डार्क डेप्थ के लिए इस तरीके से नॉर्मली, मतलब एक इफेक्ट आ जाए बस इस तरीके से। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे वही सेम चीज़, यहाँ भी सेम वही चीज़ करनी है, थोड़ा फ्री हैंड बस।
अरे दीदी देखो, दीदी देखो, दीदी देखो, मुस्कुरा रही है। बड़ी मम्मी आ रही है, देखो बड़ी मम्मी।
अभी कितने 23 मिनट की क्लास हुई है, लेकिन फिर भी एक फील निकल के आ रहा है ना, एक इफेक्ट सबको दिख ही रहा होगा।
अरे क्या है?
जब आप रेगुलर स्केचिंग करते हो तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाता है काम करने का, और वो आपको हेल्प करता है स्पीड में काम करने में। तो थोड़ा सा सबसे मैं बोलना चाहूँगा, थोड़ा सा अगर स्पीड में काम करना है तो आपको रेगुलर स्केचिंग करनी पड़ेगी।
वही लगाए जाना इसको, वहाँ भी लगाओगे, फिर लगाओगे।
देखो इस तरीके से। देखिए, अगर आपको ऐसे मेजरमेंट में दिक्कत होती तो स्टार्ट आप सिंपल फिगर से ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम जल्दबाजी में ऐसे पोजेज चूज़ कर लेते हैं जो हमें नहीं आते, लेकिन हम ट्राई करते हैं। हमेशा मेरा कहने मतलब हर चीज़ को सिंपल तरीके से फेसेस के साथ ट्राई करें। पहले अगर कोई इमेज दिख रही है, जैसे मान लो ये हेड दिख रहा है, आपने एक हेड मेजरमेंट किया, वन हेड, टू हेड में ऐसे इसका हैंड की लाइन आ रही है इस तरीके, थोड़ा सा second head, three head, three head में यहाँ, मतलब इस तरीके थोड़ा सा प्रोपोर्शनेट थोड़ा सा देखेंगे तो चीज़ें आपके लिए ईजी होंगी काम करना। ठीक है, मतलब ऐसे थोड़ा सा ट्राई करके देख सकते हैं, आपको हेल्प करेगा।
और बाकी देखो कुछ चीज़ें करने से ही आती हैं, करते रहें, प्रैक्टिस करते रहें, मतलब सही तरीके से प्रैक्टिस करते रहें। Simple figure, standing pose, side pose, sitting pose, normal जो जिसमें मूवमेंट नहीं है, नॉर्मली सिंपल सा थोड़ा सा वो चीज़ थोड़ा ट्राई करना आपको हेल्प करेगा। नॉर्मली यहाँ पे हल्का सा। अच्छा, आप लोग को मज़ा आ रही है स्केचिंग में, मतलब कुछ सीखने को मिल रहा है कि नहीं? किसी को आप देख ही रहे हो, मतलब इंटरेस्टिंग लग रही है क्लास, मतलब नेक्स्ट मुझे लाइव करना चाहिए कि नहीं, आप बताओ।
नहीं पाएँगे
ओके ठीक है, देखो फ्री है, काम कर रहा हूँ। और देखो अभी तक मैंने यूज़ नहीं किया इरेजर का। अभी जैसे मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, जैसे यहाँ पे हल्का फुल्का थोड़ा सा ऐसे हाथ थोड़ा लग जाता है तो इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ साथ साथ। देखो स्केचिंग कभी आप चाहे रफ काम करें चाहे जैसा भी हो, ख़राब नहीं होनी चाहिए, मतलब उसको जितनी आप केयर करेंगे अपने काम की ना उतना अच्छा रहता है। उसको साथ ही साथ वो कर लें।
हम्म ब्राउन कलर
चलो अच्छी बात है, आपको थोड़ा सा समझ में आ रहा है। देखो ये सब चीज़ें भाई ये अभी मैं ले रहा हूँ लाइव, फिर नेक्स्ट टाइम कब मिले कुछ नहीं पता, देखता हूँ। मुझे लगा, मुझे लगा चलो कोई नहीं देना चाहिए। जैसे दे-, आप देखो कि दोनों फिगर के बीच में एक, एक फिगर है यहाँ पे, लेकिन थोड़ा सा गैप ज़्यादा है, बट कोई बात नहीं। मैं क्या करूँगा, नॉर्मली एक, एक फिगर, देखो हैंड प्रिंट्स के लिए कुछ अवॉइड नहीं करते। देखो जब आप फ्री हैंड काम करते हो हल्का फुल्का हो ही जाता है। जैसे कि आप हाथ उठा के थोड़ा सा काम करेंगे, मैं वैसे हाथ उठा के ही काम कर, कर रहा था, लेकिन कभी कभी क्या होता है फिंगर्स लगी जाती है तो उसका कुछ कर नहीं सकते, या पेपर रख लो, लेकिन पेपर रख ले फिर वही होता है ना कि आप फ्री होके थोड़ा सा उस तरीके से चीज़ें हो नहीं पाती हैं। ऐसे पीछे हल्का सा एक फिगर, फिगर दिख रहा है उसको नॉर्मली, ठीक है, पीछे ऐसे फिगर दिख रहा है आप उसको
पता नहीं क्या भाभी तुम्हारे पीछे पीछे घूम रहा है। क्या हुआ भाभी?
हल्का मैंने थोड़ा सा बना दिया, बस उसमें डिटेलिंग नहीं करनी, तो नॉर्मल ऐसे रफ करके छोड़ दिया। अब दोनों बीच में हल्का सा एक लाइट फिगर, उससे क्या होगा थोड़ा सा एक डेप्थ दिखेगी, ये चीज़ है। जो चीज़ों को अच्छा कैसे कर, कर सकते हो आप ही को सोचना है। देखो थोड़ा लाइट में फिगर, मतलब जितना आप डेप्थ डाल सकते हो उतना अच्छा रहेगा।
चढ़ गई चढ़ गई
देखो हल्का सा नॉर्मल, हल्का सा रफ करके छोड़ दो, इतना इतना बहुत है, ठीक है। अभी जैसे कि थोड़ा सा फ्रंट उस पर आते हैं, जैसे यहाँ पे फिगर है। अब जैसे फ्रंट को देखो, जैसे कि ये थोड़ा बड़ा हो गया, थोड़ा उससे छोटा हो गया, अगर इसके कंपेयर करें थोड़ा सा छोटा फिगर है, यानी समथिंग इस तरीके से। और ये किस तरीके से आ रहा है, ऑलमोस्ट इस एरिया में ऐसे आ रहा है ना, इस वे में अगर आप देखें। और इसकी, इसकी बेस लाइन देखो, पैरों की बेस लाइन कहाँ, अगर जो जितना ढोल दिख रहा है इसका नीचे का पार्ट अगर देखें तो ऑलमोस्ट, यानी कि हमें जो फिगर फिट करना है वो इतनी हाइट का होना चाहिए। ओके, ऐसे आइडिया लगाते हैं कि कैसे कंपोज करें। देखिए मेरा कुछ लाइव क्लास का मैं फिक्स नहीं कर पाता क्योंकि मेरे को एक दिन पहले ही प्लान करना होता है। आज मतलब कि आज मैं आपको क्लास दे रहा हूँ तो मैंने क्या कहते हैं कि मैंने दो दिन पहले ही प्लान किया होगा। मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ कि क्या, क्या काम आ जाए, मैं दे पाऊँ लाइव ना दे पाऊँ, तो फिर वो भी होता है ना कि मैंने चलो पोस्टर डाल दिया फिर लाइव नहीं दे पाया तो फिर क्या बेइज्जती वाली बात आती है, समझे। तो थोड़ा सा ध्यान रखना होता है उस चीज़ के लिए। तो मेरे, मेरे साथ बस यही है कि टाइम का बहुत बड़ा इशू है, टाइम निकालना मतलब मेरे लिए बहुत थोड़ा सा, इसलिए मेरी ऑनलाइन भी होती है क्लासेस, अभी थोड़ा फ्री हूँ तो कर दिया। फ्री तो वैसे नहीं हूँ मैं, बट मुझे करना था इसलिए मैंने
सही बात है।
मतलब या और मैं अपना, अपना कीमती टाइम निकाल कर आप लोगों को लाइव दे रहा हूँ क्लासेस, तो मैं चाहता हूँ इससे कुछ आप सीखें। बस नॉर्मल स्केच, सिंपल सा, एक सिंपल सा फिगर, ठीक है। तो अगर मैं अपना टाइम दे रहा हूँ आपको सिखाएं तो थोड़ा सा आप भी ट्राई करें अच्छे से काम करने में। डिटेलिंग ज़्यादा नहीं करूँगा क्योंकि बैक साइड का फिगर है। अच्छी बात है, ये वीडियो सेव हो जाएगी, आप बाद में ट्राई करके भेजिएगा ज़रूर, ठीक है। और मेरे को इंस्टाग्राम पे टैग ज़रूर कीजिएगा, मैं शेयर करूँगा। समथिंग इस तरीके से नॉर्मल, बहुत थोड़ा सा छोटा फिगर है तो थोड़ा छोटे उसमें दिख रहा होगा आपको। और देखो लगातार बात करता रहता हूँ ऐसे मैं लाइव क्लास में, थोड़ा सा उसका एक अच्छा रहता है, थोड़ा सा आप कनेक्ट रहते हैं चीज़ों में। जैसे यहाँ पे फिगर इस तरीके से नॉर्मल देखो हर चीज़, बस इसको थोड़ा ज़्यादा लाइट, मैं थोड़ा लाइट में रखूँगा। रेफरेंस भी सिलेक्ट ऐसे करता हूँ थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो।
देखो हाथ में एक फ्लो है काम करने का थोड़ा सा, और वो ऐसे नहीं आता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। आज अगर मेरे को बारह साल हो गए काम करते करते तो ऐसे नहीं चीज़ें आ गई, टाइम लगता है ना। वही मैं बोलता हूँ कि आप भी थोड़ा टाइम दें काम में अपने, तब जा, तब जाके आप एक्चुअल स्केचिंग की, स्केचिंग करना भी अपने आप में एक मतलब अपने आप में एक मेरा जो बोलता हूँ ना कि एक मतलब ये अपनी अलग ही कला है, इसको जीतना है ना तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, लड़ना पड़ता है स्केचिंग सीखने में, लड़ना पड़ता है आर्ट से, तब जाके स्केचिंग आप सीख सकते हैं। तो यार डार्क नहीं करूँगा इसको, बस नॉर्मल सिंपल सिंपल फॉर्म में इस तरीके से।
बउआ का है वो तो छोटा है ना थोड़ा।
अभी जनवरी से मेरे नए बैचेस स्टार्ट होंगे स्केचिंग के, तो अगर आप लोग को ज्वाइन करना है, डिटेलिंग में सीखना है तो आप कर सकते हैं, जिसको भी ज्वाइन करना है। नंबर मैंने आपको बता दिया है, और फिर भी मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ एक बार जिनको नहीं पता, nine double five nine four eight zero nine eight nine ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। तो अगर आपको करना है ज्वाइन तो आप देख लीजिएगा, जिसको भी। थोड़ा इस तरीके नॉर्मल जैसे हल्का हल्का थोड़ा डार्क कर रहा हूँ, ज़्यादा डार्क नहीं किया, बस नॉर्मल सिंपल सा एक। कभी हाथ रुक नहीं पाते, लगता है कर दो और डिटेलिंग कर दो, बट अभी मजबूरी मुझे नहीं करना है। तो यहाँ पे जैसे कि पूरा फिगर यहाँ तक आ रहा है ना, इस तरीके से यहाँ से ढोल पकड़ रखा है हाथ से, इसमें देखो एक पर्सपेक्टिव दिखता है हर चीज़ में, कितनी ऊपर दिख रहा है, क्या आई लेवल है, हर चीज़ का बहुत मैटर करता है। देखो इस तरीके सिंपल बहुत, आप देख सकते हो थोड़ा डार्क ज़्यादा है, थोड़ा डिटेलिंग इसमें थोड़ी सी कम है, इसमें और कम है, लाइन का आप लाइंस का फील देख सकते हो। देखो इस तरीके से।
देखो इसके पास तो पिगी बैंक है शिवानी
तो मैंने यहाँ लाइन दी तो कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत ज़्यादा होगा उससे कोई दिक्कत नहीं है, बैलेंस लगेगा, फिगर बैलेंस लगेगा आपको।
बड़ी पिगी बैंक नहीं है।
कोई उसका नाम क्या दिया है नीलम का बच्चे बचपन बोले
सिंपल सा एक यहाँ पे थोड़ा डार्क कर देता हूँ,
अरे यार
देखो बस सिंपल सा। यहाँ दूसरा पैर ऐसे आ रहा है, देखो पैरों की भी अलग कहानी होती बनाना, सही में ये अपने आप में ये भी एक, बट अभी चलो वही है कि
बड़े हुए
इस तरीके से नॉर्मल एक हल्का रफ रफ करके छोड़ सकते हैं। अभी ऐसा कोई आपको ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है, देखो एक बैलेंस हो गई ना फिगर, आप पूरा देखें एक बैलेंस लग रहा है, लग रहा है कि हाँ वो चीज़ उस तरीके से जिस तरीके से हम देखने जाते हैं। मैंने कोई ऐसा कोई वो नहीं किया कि एकदम ही से मतलब मैंने वो डिटेलिंग कर रखी है, बस फिर ये रफ रफ में स्केच कैसे, रफ रफ में कैसे निकाल सकते हैं। देखो हल्का बस नॉर्मल एक
तो बाबा क्या है?
हर चीज़ को स्केच के रूप में देखें, एक लाइन लाइंस, मतलब ये भी बहुत हैवी है। पीछे भी देखो इसके, जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे एक फिगर है पीछे जा रहा है, वो समथिंग यहाँ पे ऐसे देख रहा होगा, तो कितनी भीड़ आप दिखा सकते हो। एक आर्टिस्ट की अच्छी बात ये तो कितनी वो भीड़ दिखा सकता है, तभी मज़ा आती है ना काम में। और प्लीज़ सबसे रिक्वेस्ट, जैसे भी आपको ये लगी हो वीडियो आप शेयर ज़रूर करिएगा कमेंट में, और बाकी लोगों से मतलब इसका अभी मैं जब इसका स्टेटस लगाऊंगा तो लिंक ज़रूर शेयर कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगा हो, ठीक है। तो जो भी आप लोग के फ्रेंड्स हैं, जो भी आर्टिस्ट फ्रेंड हैं, उन जिनको आप भेज सकते हैं। वही ये कितना टाइम मैं दे रहा हूँ सिखाने के लिए, थोड़ा सा एटलीस्ट इतना तो आप कर सकते हैं कि बाकी लोग इससे सीख सकें कुछ। वो पीछे से फिगर जा रहा है इस तरीके से नॉर्मली, डिटेलिंग ज़्यादा नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी वो कितना अच्छा कंपोज हो रहा है, किस तरीके से आप ये थोड़ा बड़ा फिगर स्किन दोनों के बीच में एक फेस है, थोड़ा इसकी पर्सपेक्टिव में ये है, फिर इसके एक आई लेवल थोड़ा सा नीचे की ओर एक ये फेस जा रहा है। तो चीज़ों को कैसे निकालना, यही तो आर्ट है ना। जिसने कंपोज कर लिया ना, बस समझो कि सब आ गया।
रुदी नो नो उसमें गिरा नो रुदी
देखो चीज़ों को किस किस तरीके से हम,
हाँ करंट आता है इसमें।
अब इसी का डेमो देने के लोग पैसे ले लेते हैं अच्छे खासे, लेकिन आपको वो चीज़ चलो फ्री में मिल रही है, लेकिन फ्री की मिल रही लेकिन काम करिए, ठीक है। मैंने डेमो में मतलब ये नहीं कि सिर्फ मैंने, आप भी करें तो उसमें ज़्यादा खुशी होगी मुझे, ठीक है। तो हमेशा और कोशिश करें कि नॉलेज अगर आपको अच्छी है तो आप लोग जितना आप नॉलेज शेयर करेंगे उतना ही आपकी नॉलेज खुद की बढ़ेगी। तो आपके आपके पास भी कुछ बेस्ट है तो लोगों से शेयर करें, काम करें, क्योंकि सिर्फ देख लेने से आपको सीखने को नहीं मिलेगा। आप सभी सीख पाएंगे जब खुद से काम करेंगे उस चीज़ में। यहाँ पे देखो बहुत छोटा सा फेस, अगर इसमें देखेंगे थोड़ा बहुत छोटा सा फेस दिख रहा है यहाँ पे, किस तरीके से डेप्थ आप क्रिएट कर सकते हैं। वैसे तो ये कॉम्पोजिशन का पार्ट है, कॉम्पोजिशन, लेकिन अब इसी कॉम्पोजिशन में क्या होता है कि फिगर हम फुल दिखाते हैं, फिगर कट नहीं करते हैं। आप बोल सकते हो कॉम्पोजिशन इसको फिगर फिगरेटिव एक नॉर्मली, ठीक है, कट कर दे फिगर बट कोई बात नहीं, कॉम्पो उससे कोई दिक्कत नहीं है नॉर्मली। तो यहाँ पे समथिंग, यहाँ पे एक देखो इस तरीके, यहाँ पीछे एक फिगर है नॉर्मली, इसको थोड़ा लाइट लाइट में लग रहा है ना, मतलब हाँ कुछ डेप्थ में। तो सबको इंटरेस्टिंग लग रहा है, समझ में आ रहा है किस तरीके की चीज़ें हो रही हैं, कैसे बैलेंस करना है। मज़ा आता है ना इस तरीके से काम करने में। यहाँ पे कुछ पीछे है, जैसे कुछ बॉक्सेस रखे हुए हैं नॉर्मली, यहाँ पे ऐसा कुछ। तो यहाँ बहुत सारी औरतें खड़ी हुई हैं इस जगह पे, लेकिन अभी उसको नहीं ड्रॉ करूँगा, ठीक है। अभी इतना देखो आप, तो कुछ सीखने को मिला। ये रेफरेंस आप देख सकते हैं। मैं ये नहीं कर रहा हूँ एकदम ही मैंने पूरा कंपोज, बट हाँ एक वैसा फील दे दिया ना। अनमोल रत्न वाली भी बात नहीं है, मुझे लगता है कि एटलीस्ट जहाँ आप मुझे नॉलेज देनी चाहिए थोड़ा सा, ठीक है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो तो सभी को कैसा लगा आज का ये डेमो? और मैं चाहूँगा जिन लोगों आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं और भी लोगों से, और मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा आप भी काम करें। जैसे मेरा पेज है शैंकी आर्ट, उसमें आप टैग कर सकते हैं मुझे S H N K Y A R T Shanky art करके। और जिनको क्लासेस के बारे में पूछना है मेरे को मैसेज भी कर सकते हैं, या जैसा डेमो लगा आप वही बता सकते हैं। Nine double five nine four eight zero nine eight nine ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। तो देखिए, ट्राई करिए, ठीक है, क्योंकि ये बस एक नॉर्मल एक बेसिक से मैंने आपको डेमो दिया हुआ है। तो अगर मैंने टाइम दिया है चालीस मिनट, तो आप चार घंटे लगाएं, काम करें आराम से, जितना आप स्केचिंग कर सकते हो उतना मुझे ज़्यादा खुशी मिलेगी। तो सभी को बहुत बहुत thank you, अच्छा लगा जिन भी लोगों ने ज्वाइन किया, जिन लोगों ने नहीं भी ज्वाइन कर पाए कोई बात नहीं, ये वीडियो सेव है, आप इस वीडियो को बाकी लोगों से भी शेयर कर सकते हैं। तो ठीक है, thank you so much, मिलते हैं फिर कभी नेक्स्ट किसी लाइव सेशन में। Bye bye and thank you.